हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम विक्की और आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूं कि आप अपने oppo के डिवाइसेस में सिस्टम सेटिंग को कैसे रीसेट कर सकते हैं। बेसिकली क्या होता है कि हमारी सेटिंग्स में कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो हमें पता नहीं चलता कि हम उस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो आप सीधा सिस्टम सेटिंग को रीसेट करके उस प्रॉब्लम को सीधा सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि उससे आपकी सभी सेटिंग्स बाय डिफ़ॉल्ट हो जाती हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से एंड तक देखिए, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कैसे आपको अपने सिस्टम सेटिंग को रीसेट करना है। तो चलिए इस वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करते हैं। तो भाई यहाँ पे मैं अपनी फ़ोन की स्क्रीन पे आ गया हूँ। उसके बाद आपको करना है कि अपने फ़ोन में सिस्टम सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको अपना सेटिंग्स ओपन करना है। तो यहाँ पे मैं ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने ओपन होता है। तो आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना और आपको यहाँ पे एडिशनल सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिलता है। आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का आपके सामने ओपन होगा। तो आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और आप देख सकते हैं आपको सबसे नीचे बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे सेकंड नंबर पे reset system settings only का ऑप्शन देखने को मिलता है। आपको इस पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ब्लैक ब्लैक दिख रहा होगा, तो यहाँ पे आपको पासवर्ड को डाल देना है, जो भी आपने अपना स्क्रीन पासवर्ड रखा होगा। उसके बाद आपका जो सिस्टम सेटिंग है वो अपने आप रीसेट हो जाएगा। तो भाई इसी तरह आप अपने oppo के डिवाइस में सिस्टम सेटिंग को रीसेट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर लेना। और आपकी कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट में जाके पूछ सकते हैं। मिलते हैं फिर एक न्यू इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ।